Hello guys, this is Mukesh Mekar, welcome to Mukesh Mekar YouTube channel सबसे पहले थांक्यू सो मच सब आप सब को क्योंकि हमारे कल ही 20K subscribers complete हो चुके है तो आज का हमारा नया वीडियो है रीम लाइट के उपर जब भी आप Photoshop Manipulation करते हो तब आपको एक लाइट डालने की जोरत पड़ती है जब भी आप पीछे को एक बैग्राउंड करते हो तो उसका जो light effect होता है वो आपके body के ages पर आता है तो उसी को बोलते है रीम लाइट तो how to add रीम लाइट यही आज के वीडियो का topic है तो let's get started यह photo मैंने हमारे Photoshop के अंदर import कर लिया है आपका Photoshop का version कोई भी होगा तो भी no problem उसके अंदर आप यह process कर सकते हो तो मैंने सिर्फ आपको दिखाने के लिए रीम लाइट दिखाने के लिए यह photo open किया है मैंने कुछ प्रॉपर cutting वगरा नहीं किया इस पर जब भी आप Photoshop manipulation करते हो तो सबसे पहले background करना पड़ता है उसके बाद में background को add करना पड़ता है उसके बाद में background और body को match करना पड़ता है इसके बाद में आपको जो है वो रीम लाइट डालना है तो अगर आपको यह पूरे step-by-step manipulation का भी वीडियो चाहिए तो मुझे मुझे comment के अंदर बता देना उस पर भी में वीडियो ज़रूर बनाऊगा तो देखिए सबसे पहली step जो है आपको body के layer पर आना है और इस पर double click करना है जैसे ही आप body के layer पर double click करोगे आपके Photoshop के अंदर एक layer style open होगा यह box है इसे बोलेंगे layer style देखिए इसके अंदर आपको 3rd या 4th number पर होगा inner glow होगा inner glow option पर click कर देना है जैसे inner glow आप open मतलब click करोगे आपके सामने कुछ options open हो जाएगे इसके अंदर आपको क्या करना है देखिए blending mode को कर देना है color dodge ठीके उसके बाद में noise को zero कर देना है पहले opacity को थोड़ा सा down रखना है और color जो है वो rate ले लेना है सबसे पहले आपको color slate करना है यहां से जो भी background का color है अब देखिए background में कौन सा orange color है तो orange पर click करोंगा और उसका saturation मतलब थोड़ा उसको orange की तरफ लेके जा रहा हूँ color slate कर दिया, blending mode आपको रखना है color dodge यह number one coloracht करना है उसके बाद में blending mode चैंज करना है उसके बाद में opacity कम जाध करना है फिर देखिए आपको करना है ऐसे एसे नीचे आ पर आना और इसको je size उसको कम जाधा करना है तो size थोड़ा कम है रखेंगे कम रहोगे तो अच्छा नहीं लगेगा एक रेक्टेंगिलर शेप में देखेगा एक मतलब ऐसे पाइप के शेप में देखेगा आपको रेंज थोड़ा सा बढ़ा लेना है ठीक है यह जो नीचे का है जिल्टर यह भी आपको थोड़ा सा देखें एरेंजमेंट कर लो इससे जादा कुछ फरकने पड़ेगा इसको थोड़ा कम भी रखना है मतलब इसमें जब भी आप आओगे तो आपको चार चीज़े सबसे इंपोर्टन एड्जिस करने पड़िए सबसे पहले कलर लेना पड़ेगा जो बैगरॉंड के अंदर है उसको ब्लेंडिंग मोड जो है व अपके अपर है फोडी के ऊपर रेम लाइड यह घौक है ऑन्न Всем पर भी आपके पूरे फोड़ेक अंदर पूरा जो इा उस पे रिम लाइड टाइड हो अलेकिन हमें फूरे फोडो पे नहीं चाहिए हमें सिर्फ पर्टिकलर उहीं पी चाहिए जहां से लाइट आरा ही है ठ तब आपके पास में उस जो लेयर स्टाइल हमने ओपन किया था, जो रीम लाइट आड़ करीए वो नए लेयर पर ओपन हो जाएगी, अब आपको क्या करना है, इसको अल्ड प्रेस करके एड लेयर मास्ट पर क्लिक कर देना है, जैसे क्लिक करोगे, आपका वो जो रीम आपने से राइट क्लिक करके जीरो रखना है, उसके वाद में जो फ्लो और ओपिसरी उसको 100-100 रखना है, अब आपको जहां पर भी रीम लाइट चाहिए, वहां पर इसको यूज करना है, आप देख सकते हो बहुत अच्छी तरीके से यहां पर रीम लाइट एड हो रही है आपके, इस तरीके से आपको रीम लाइट एड करनी है, अब देखे, यहां पर मैं जब अप्लाइ कर रहा है, तो ज़्यादा एप्लाइ हो रहा है, तो अगर आपको कम करना है, तो उपर से ओपस जो है, उसको कम कर दो, इस तरीके से रीम लाइट एड हो चुगी है, अब प्रॉब्लम का बादी है जब एक से जाधा पीछे colors हो अब समझो यह एक color हो गया अब अगर आपको देखो अभी mask करने का फाइदा क्या है अगर आपको समझो यहां पर नहीं चाहिए तो जैसे ही यहां पर express करोगे यह background और फिर से अगर यूज करोगे तो आप उसको रिमूव भी कर सकते हो अब मैं आपको और एक step बता दो और एक तरीका बता तो इससे easy सबसे पहले आपको new blank layer लेना है फिर उसको right click करके create clipping mask कर देना है पहले ही ठीक है फिर उसका blending mode change करना है color dodge पहले ही आपको color dodge कर लेना है और उसक इसके आद में simple एक brush लेना है आपको brush फिर color select करना है जो background में color है वो उसका थोड़ा सा saturated color अब देखे आप जैसे ही इसके age पे click करोगे तो आपके rim light एड़ हो जाएगी देखे यह थोड़ा आसान तरीका है और मैं तो इसी तरीके से करता हूँ क्यूंकि हमें जब भी चाहि आप एड़ कर सकते हो ठीक है तो यह हुआ हमारा second तरीके से दोनों में से किसी भी तरीके से आपको जो comfortable लगता है उससे आप कर सकते हो मेरा मेरे इसाब से दोनों का combine करके अगर आप करोगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा पहले जो मैंने double click करके layer style के अंदर से बता है पहल तो अगर आप मुझे इस्टाग्राम पर follow नहीं करें तो इस्टाग्राम पर follow करो उसका जो link के मैंने description के अंदर दिया हुआ है यहां पर हर संडे को हम question answer के live session लेते रहते हैं तो आज के लिए पस इतना ही मिलते है हमारे next video में तब तक के लिए bye bye